हेलो एवरीबॉडी, कैसे हो आप सब। I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है दोस्तों learn and Inspire चैनल पर। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, मैं SSC MTS का प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम आपको gk gs का करवा रही हूँ। मैंने एक ऑलरेडी जो हमारा SSC mts का एग्ज़ाम 2022 में हुआ था, शिफ्ट फर्स्ट करवा चुकी हूँ। आज हम देखेंगे शिफ्ट टू में किस तरीके के क्वेश्चंस आए थे। तो दोस्तों, ये आपको ज़रूर अच्छे से, बहुत अच्छे से करने हैं। एज अ क्विज़ की तरह gk gs के क्वेश्चंस आप लगा सकते हो, because बार-बार यही क्वेश्चंस आपके रिपीट होंगे और रिपीटेड होते आए हैं। तो दोस्तों, हम चलते हैं डेली की डेली। ये एक आपके लिए एक मॉक टेस्ट लगा लीजिए gk gs का, या अगर आप बोल सकते हो क्विज बोल सकते हो, तो ये आपके लिए डेली की डेली आता रहेगा। इसके साथ साथ दोस्तों, मैंने प्लेलिस्ट भी बना रखी है, बहुत सारी वीडियोस आपको उसके अंदर भी मिलेंगी gk gs की। वहाँ पर भी मैंने SSC Chsl जो अभी आएगा एग्ज़ाम, ssc cgl, इन सभी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डाल रखे हैं। आप ज़रूर देखिएगा दोस्तों उन प्लेलिस्ट में जाकर वीडियोस में। चलिए दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं हमारे सेशन को। यहाँ दिख, दिख भी रहा होगा प्रीवियस ईयर पेपर जो 26 जुलाई को 2022 में शिफ्ट सेकंड। दोस्तों चलिए आज हम शिफ्ट सेकंड के क्वेश्चंस लगाते हैं। तो दोस्तों देखिए, हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब केसरी के नाम से मशहूर डैश की मृत्यु 17 नवंबर 1928 को हुई थी। तो दोस्तों मैंने क्या किया है, क्वेश्चंस को जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उनकी पीडीएफ बना दी है। ये पीडीएफ का लिंक जो है आपको, या फिर हम, मैं बोल सकती हूँ टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन के नीचे लगा दूंगी और ये जो आपकी पीडीएफ है ये टेलीग्राम पर सेंड कर दूंगी। बाकी और भी प्रीवियस लेक्चर की मैंने पीडीएफ टेलीग्राम पर डाल दी है, आप जाके Telegram link को ज्वाइन कर सकते हो और वहाँ से इन प्रीवियस क्वेश्चंस को पढ़ सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन क्या बताया गया है, पंजाब केसरी के नाम से मशहूर डैश की मृत्यु 17 नवंबर 1928 को हुई थी। तो दोस्तों पंजाब केसरी के नाम से किसे जाना जाता है ये पूछा गया है। ऑप्शंस देखिए, हमारा ऑप्शन नंबर ए है Bal Gangadhar Tilak, option number B है दोस्तों Dada Bhai Naoroji, option number C है दोस्तों Lala Lajpat Rai, option number D है दोस्तों स्वामी विवेकानंद। तो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन क्या होएगा, इसका राइट ऑप्शन है दोस्तों option number C is the right option. दोस्तों लाला लाजपत राय जी को पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है दोस्तों। इसके साथ साथ इनकी मृत्यु 17 नवंबर 1928 को हुई थी। I hope दोस्तों आपको क्वेश्चन समझ आ गया होगा, क्लियर हो गया होगा। हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चंस की तरफ। एक क्विज की तरह आप जो है gk gs के क्वेश्चंस को डेली किया करो, ताकि इससे क्या होगा दोस्तों, आपके माइंड में क्वेश्चंस याद हो जाएंगे और बार-बार ये क्वेश्चन रिपीट होते हैं हर अलग-अलग एग्जाम्स में, वहाँ आपको डिफ़िकल्टी महसूस नहीं होगी।
हमारा अगला क्वेश्चन है, आग्नेय सेल कितने प्रकार की होती है? इंग्लिश में बोलते हैं दोस्तों इसको इग्नियस रॉक। इग्नियस रॉक कितने प्रकार की होती है? तो दोस्तों ये कितने प्रकार की होती है, चलिए ऑप्शन पर चलते हैं। हमारा ऑप्शन नंबर ए है चार प्रकार की, ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों पाँच प्रकार की, ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों दो प्रकार की, ऑप्शन नंबर सी डी है दोस्तों सिक्स प्रकार की। तो ये कितने प्रकार की होती है दोस्तों? इसका राइट आंसर है दोस्तों option number C is the right answer दोस्तों, दो प्रकार की होती है आग्नेय सेल्स। ठीक है दोस्तों, नाउ हम बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन क्या आया हुआ है पेपर में, देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को 57, एक सेकेंड दोस्तों, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को सत्तावन साल में ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों ज्ञानपीठ पुरस्कार से 57 ईयर की उम्र में किस व्यक्ति को दिया गया है? ऑप्शंस देखिए दोस्तों, हमारा ऑप्शन नंबर ए है दामोदर मोजो को, हमारा ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों केदारनाथ सिंह को, ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों अमिताभ घोष को, ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों कृष्णा सोबती को। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या आएगा? इसका राइट आंसर है दोस्तों option number A is the right answer दोस्तों, दामोदर मोजो को क्या दिया गया है दोस्तों ज्ञानपीठ पुरस्कार 57 या हम कह सकते हैं सत्तावन साल की उम्र में दामोदर मोजो को ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नाउ हम चलते हैं दोस्तों हमारे अगले प्रश्न की तरफ। तो देखिए दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, किस भारतीय ओलंपियन का संबंध गोल्फ से है? तो दोस्तों देख रहे हो आप किस तरीके से खेल से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके SSC MTS exam में पूछे जा रहे हैं। किस भारतीय ओलंपियन का संबंध गोल्फ से है? तो दोस्तों आप ऑप्शंस देखिए और इन इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। चलिए दोस्तों हम ऑप्शंस पर चलते हैं। हमारा ऑप्शन नंबर ए है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों ऑप्शंस देखिए एक बार आप। ऑप्शन है हमारा फर्स्ट ऑप्शन है दोस्तों रवि कुमार दहिया, हमारा बी ऑप्शन दोस्तों नीरज चोपड़ा, हमारा सी है दोस्तों अभिनव बिंद्रा, हमारा डी है दोस्तों अदिति अलो अशोक। तो इसका राइट ऑप्शन क्या होएगा दोस्तों? इसका राइट ऑप्शन है option number D is the right option दोस्तों, अदिति अशोक का संबंध जो है दोस्तों गोल्फ से है। तो ये देख रहे हो आप किस तरीके से खेलों से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहे हैं। आपको खेल बहुत इंपॉर्टेंट है, खेलों से रिलेटेड मैंने एक वीडियो बना रखी है, आप प्लेलिस्ट में जाके देखिए static gk की, वहाँ मिल जाएंगे आपको मोस्टली क्वेश्चंस, तो वो भी आपको करने हैं दोस्तों। नाउ हम बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है दोस्तों वर्क की एसआई यूनिट क्या है, कार्य की एसआई इकाई पूछा है दोस्तों।
एसआई इकाई। तो देखिए दोस्तों, हम ऑप्शंस पर चलेंगे। ऑप्शंस देखिए एक बार आप। हमारा पहला ऑप्शन है डेसिबल, हमारा बी ऑप्शन है हर्ट्ज, हमारा सी ऑप्शन दोस्तों पास्कल, डी ऑप्शन दोस्तों जल जूल। तो राइट ऑप्शन क्या होएगा दोस्तों? कार्य की एसआई यूनिट पूछी गई है। कार्य की एसआई यूनिट है दोस्तों option number D is the right answer दोस्तों, जूल। ये दोस्तों हीट की भी एसआई यूनिट होती है, तो याद रखिएगा हीट और वर्क की जो एसआई यूनिट है जूल है। ठीक है दोस्तों, हम बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। I hope आप क्लियर हो रहे होंगे क्वेश्चंस। ये सारे के सारे क्वेश्चंस दोस्तों SSC MTS 26 तारीख को सेकंड शिफ्ट में आए हुए क्वेश्चंस मैंने लिए हैं। आप जाके टेक्स्ट बुक पर प्रैक्टिस सेट भी लगा सकते हैं, या फिर मॉक की तरह एज अ मॉक या क्विज की तरह आप मेरी जो टेलीग्राम पर मैं ये पीडीएफ सेंड कर दूंगी वहाँ से भी पढ़ सकते हो इनको। Dash is commonly known as imperfect fungi. Imperfect fungi पूछी गई है दोस्तों, ये बायोलॉजी का क्वेश्चन आया हुआ है, साइंस का। फर्स्ट जो है दोस्तों एस्कोमाइस्टिस, सेकंड ड्यूट्रोमाइस्टिस, सी ऑप्शन है फाइकोमाइस्टिस, डी ऑप्शन दोस्तों बेसिडियोमाइस्टिस। इसका राइट ऑप्शन क्या होएगा दोस्तों? इसका राइट ऑप्शन है option number B is the right option दोस्तों, ड्यूट्रोमाइस्टिस को इम्परफेक्ट फंजाई बोला जाता है। तो दोस्तों ड्यूट्रोमाइस्टिस को इम्परफेक्ट फंजाई क्यों बोला जाता है? क्योंकि इसके अंदर ना तो जो है सेक्सुअल फेज होता, सॉरी इसके अंदर सेक्सुअल फेज नहीं होता दोस्तों, इसके अंदर एसेक्सुअल फेज और वेजिटेटिव फेज पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, इसलिए इसको इम्परफेक्ट फंजाई बोला जाता है। हम बढ़ते हैं दोस्तों हमारे अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न क्या है? हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, गुलबर्ग किला किस राज्य में स्थित है? गुलबर्ग किला किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस देखिएगा एक बार आप। हमारा पहला ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश, बी ऑप्शन दोस्तों असम, सी ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, डी ऑप्शन दोस्तों कर्नाटक। इसका राइट ऑप्शन क्या होएगा दोस्तों? गुलबर्ग किला भारत के किस राज्य में स्थित है? इसका राइट ऑप्शन दोस्तों option number D is the right option दोस्तों, कर्नाटक में गुलबर्ग किला जो है स्थित है। नाउ हम बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? रानी रुद्रमा देवी भारत के किस वंश की थी? रानी रुद्रमा देवी भारत के किस वंश की थी? हमारा ऑप्शन नंबर ए है चोल वंश, हमारा ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों चालुक्य वंश, सी है दोस्तों काकतीय वंश, डी ऑप्शन दोस्तों चेर वंश। तो पूछा गया है रानी रुद्रमा देवी भारत के किस वंश की थी? Option number C is the right option दोस्तों, काकतीय वंश की थी। ठीक है दोस्तों, आपको क्विजेस की तरह ये लगानी है पूरी gk gs की। ये हर रोज़ SSC mts के जहाँ तक होगा मैं प्रीवियस जो जो क्वेश्चन आए हुए हैं आपको सारे के सारे करवा दूँ। आपको सारे क्वेश्चन पढ़ के जाने हैं दोस्तों पेपर में, ये बार बार रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल है? तो हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों रबी की फसल, एक्चुअली में ये रबी है दोस्तों।
यहाँ टाइपिंग में ये इधर रबी है दोस्तों, रबी की फसल पूछेगी। आपको पता है दोस्तों तीन प्रकार की फसल होती हैं, रबी की फसल होती तो दोस्तों रबी की फसल पूछी गई है, इसका क्या आंसर होगा? देखिए ऑप्शंस पर चलिए। हमारा फर्स्ट ऑप्शन है चना, हमारा बी ऑप्शन है दोस्तों मक्का, हमारा सी ऑप्शन है दोस्तों धान, हमारा डी ऑप्शन है दोस्तों मूंगफली। रबी की फसल पूछी गई है, इसका राइट आंसर क्या होएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर है option number A is the right answer दोस्तों, चना जो है इसका सही उत्तर है। नाउ हम बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए एक बार। विभिन्न प्रकार के विषयों के आधार पर जनसंख्या का वितरण डैश कहलाता है। विभिन्न प्रकार के विषयों के आधार पर जनसंख्या का वितरण डैश कहलाता है। देखिए दोस्तों ऑप्शंस देखिए। हमारा फर्स्ट ऑप्शन है व्यावसायिक संरचना, हमारा डी बी ऑप्शन दोस्तों आयु संरचना, सी ऑप्शन है दोस्तों प्रवास, हमारा डी ऑप्शन दोस्तों किशोर जनसंख्या। इसका राइट ऑप्शन क्या होएगा दोस्तों? इसका राइट ऑप्शन है option number A is the right answer दोस्तों। व्यावसायिक संरचना जो है दोस्तों विभिन्न प्रकार के विषयों के आधार पर जनसंख्या का वितरण कहलाता है। ठीक है दोस्तों, I hope सही होगा। हम बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन क्या बताया गया है दोस्तों, क्या दिया गया है, देखिए एक बार। पूछा गया है आपको ग्रास वैल्यू एडेड का फॉर्मूला बताइए। तो ग्रास वैल्यू एडेड का फॉर्मूला क्या होगा दोस्तों? ये चार ऑप्शन हैं, देखिए दोस्तों एक बार। हमारा फर्स्ट ऑप्शन है gross value added equal to gross domestic product plus subsidies minus taxes. हमारा बी ऑप्शन है दोस्तों gross value added is equal to gross national product minus subsidies plus taxes. C है दोस्तों gross value added equal to gross national product plus subsidies minus taxes. हमारा डी ऑप्शन दोस्तों gross value added equal to gross domestic product minus subsidies plus taxes. इसका राइट ऑप्शन दोस्तों option number A is the right answer दोस्तों, gross value added equal to gross domestic product plus subsidies minus taxes. Now हम बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, देखिए हमारा अगला प्रश्न क्या दिया गया है। Waiting for a visa is a twenty page autobiography written by. दोस्तों ये पुस्तक का नाम है वेटिंग फॉर अ वीज़ा, किसकी पुस्तक है? Is a twenty page autobiography written by. तो देखिए दोस्तों हम ऑप्शंस पर चलते हैं। हमारा फर्स्ट ऑप्शन है महात्मा गांधी की, हमारा बी ऑप्शन है दोस्तों राम मोहन राय की, हमारा सी ऑप्शन है दोस्तों भीमराव रामजी अंबेडकर की, डी ऑप्शन है दोस्तों जवाहरलाल नेहरू की। तो इसका राइट आंसर क्या होएगा दोस्तों? Option number C is the right answer दोस्तों, भीमराव रामजी अंबेडकर की जो है पुस्तक है वेटिंग फॉर अ वीज़ा। चलिए दोस्तों हम बढ़ते हैं हमारे अगले पर्सन की तरफ। हमारा अगला पर्सन है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, गुरु विपिन सिंह को वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ, वे डैश के शिक्षक थे। तो दोस्तों पूछा गया है कि यहाँ भी संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार गुरु विपिन सिंह को उन्नीस सौ छियासठ में मिला, वो किस नृत्य के शिक्षक थे? तो देखिए दोस्तों, इसका ऑप्शंस पर चलते हैं। हमारा फर्स्ट ऑप्शन है दोस्तों मणिपुरी, हमारा बी ऑप्शन दोस्तों कथक, हमारा सी ऑप्शन दोस्तों भारतनाट्यम, डी ऑप्शन दोस्तों ओडिसी। तो इसका राइट ऑप्शन क्या होएगा दोस्तों? देखिए इसका राइट ऑप्शन क्या है दोस्तों, इसका राइट ऑप्शन है तो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन है option number A is the right answer दोस्तों, मणिपुरी के शिक्षक थे। नाउ हम बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? देखिए दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, शोभना नारायण भारत के किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित हैं? शोभना नारायण दोस्तों भारत के किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? ऑप्शंस देखिए दोस्तों, ऑप्शन है भारतनाट्यम, हमारा बी ऑप्शन दोस्तों कथक, हमारा सी ऑप्शन दोस्तों मोहिनी अट्टम, हमारा डी ऑप्शन है दोस्तों कथकली। तो इसका राइट ऑप्शन क्या होएगा दोस्तों? इसका राइट ऑप्शन है option number B is the right option, Kathak से संबंधित है। शोभना नारायण जो है दोस्तों कथक से संबंधित हैं। ना हम बढ़ते हैं दोस्तों हमारे अगले प्रश्न की तरफ। निम्नलिखित में से किस संवैधानिक संशोधन ने दादरा नगर हवेली को केंद्र शासित प्रदेश के रूप में भारत संघ में शामिल किया था? तो दोस्तों ना दादरा नगर और हवेली को यूटी के रूप में, यूटी यूटी के रूप में दोस्तों भारत संघ में शामिल किया था। तो कौन सा संवैधानिक संशोधन था? देखिए दोस्तों, हमारा ऑप्शन नंबर ए है बारहवें, बी है दोस्तों दसवां, हमारा सी है चौदहवां, हमारा बी डी है दोस्तों उन्नीसवां। तो इसका राइट आंसर दोस्तों option number B is the right option दोस्तों, दसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा दोस्तों दादरा नगर और हवेली को यूटी के रूप में जो है दोस्तों शामिल किया गया था। नाउ हम बढ़ते हैं दोस्तों हमारे अगले प्रश्न की तरफ। देखिए दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न क्या है, सत्रह सौ छप्पन में अलीवर्दी खां की मृत्यु के बाद बंगाल का नवाब कौन बना था? तो दोस्तों हम चलते हैं ऑप्शंस की तरफ। अलीवर्दी खां की मृत्यु सत्रह सौ छप्पन में हो गई थी, उसके बाद बंगाल का नवाब कौन बना था? ऑप्शन नंबर ए दोस्तों मीर जाफर, बी है मीर कासिम, सी है दोस्तों मुर्शिद कुली खां, डी ऑप्शन दोस्तों सिराजुद्दौला। इसका राइट जो है दोस्तों answer option number D is the right answer दोस्तों, सिराजुद्दौला को जो है बंगाल का नवाब बना दिया गया था। हम बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है दोस्तों इतने ही प्रश्न थे शायद। हम अगले लेक्चर में लेके आएंगे आपके लिए जो बाकी प्रीवियस ईयर के बाकी शिफ्टों के जो SSC mts के gk gs के क्वेश्चन रह गए हैं वो मैं आपको लेक्चर वाइज करवाती रहूँगी। आप ये questions as a quiz, as a mock test बहुत अच्छे से लगाइए दोस्तों। बार बार ये जितने भी मैं आपके लिए gk gs के जितने भी क्वेश्चन करवा रही हूँ दोस्तों, मुझे पूरा पूरा विश्वास दोस्तों कहीं ना कहीं किसी ना किसी शिफ्ट में दोस्तों ये क्वेश्चंस रिपीट होंगे दोस्तों। बाकी जितने लेक्चर मैंने लिए हैं ना प्लेलिस्ट में, आप एक बार उनको ज़रूर देखना दोस्तों, वो बहुत लेटेस्ट और बहुत important SSC CGL, CHSL और एमटीएस के जितने भी प्रीवियस लेक्चर्स, जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन हैं मैंने वो सारे करवा रखे हैं और वो अभी भी एक्चुअली में वो वीडियो कंटिन्यू है, उसको टाइम लगते ही मैं डालूंगी। आप वहाँ देखिए मेरी वो दो तीन चार जितने भी वीडियो मैंने डाल रखी हैं बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, वहाँ से क्वेश्चन रिपीट होंगे। मैं जो है दोस्तों आपको पी वाई क्यू करवा रही हूँ जो पिछले सालों में पूछे गए हैं एसएससी एग्ज़ाम्स के अंदर। ठीक है दोस्तों, आपको ये पीपीटी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you so much.